की तो संस्कृत का अर्थ क्या होता है, संस्कृत को पढ़ने वाले लोग कौन होते थे और कहाँ से आई ये लैंग्वेज, ये सभी इसके बारे में तमाम हम बातें डिटेल में देखने वाले हैं। तो संस्कृत का अर्थ दोस्तों परिमार्जित करना होता है, परिष्कृत करना होता है, चमकाना होता है संस्कृत का अर्थ। और संस्कृत में दोस्तों सम धन क्र धन त, इससे मिलकर संस्कृत बनता है। सम उपसर्ग होता है, क्र उसमें धातु होती है और त ये जो होता है प्रत्यय होता है। कि कोई भी शब्द संस्कृत में उपसर्ग, धातु और प्रत्यय से मिलकर बनेगा वो संस्कृत कहलाएगा। ये बात होती है। दूसरी बात कि संस्कृत को पढ़ने वाले लोग कौन होते हैं, कहाँ से आई। तो दोस्तों जो संस्कृत को पढ़ने वाले लोग थे या जिसने जिन्होंने निर्माण किया उनको कहा जाता था आर्य। तो आर्य लोगों को <clears throat> आर्यों के बारे में हम देखें दोस्तों तो आर्य किनको कहा जाता था? आर्य उस समय या बोल सकते हैं कि उत्तम, जो श्रेष्ठ और जो कुलीन लोग हुआ करते थे वो अपने आप को आर्य कहते थे। ये हमारा पहला पहली बात है। नेक्स्ट इसी को हम देखें कि इसका इसका कब उद्गम हुआ। तो दोस्तों ये वैदिक युग में हुआ था। 1500 ईसा पूर्व से लगाकर 600 ईसा पूर्व के मध्य में संस्कृत का उद्गम हुआ था। और संस्कृत भी दोस्तों दो प्रकार की होती है, वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत। वैदिक संस्कृत का मतलब ये होता है जो वेदों में जिसका वर्णन मिलता है वो वैदिक संस्कृत, वो बहुत कम लोग जान पाते हैं। जो जो देवी देवताओं की जो प्राचीन वेद लिखे हैं, ऋग्वेद लिखा है, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, पुराण और जितनी चीज़ें संस्कृत में लिखी गई है वैदिक रूप में लिखी गई है, यानी वेदों में <clears throat> वेदों के रूप में जो प्रयोग की गई है, वेदों में जो भाषा संस्कृत का प्रयोग किया गया है उसे वैदिक संस्कृत कहा गया है। और लौकिक का मतलब यह हुआ कि दोस्तों जो वर्तमान में हम प्रयोग कर रहे हैं, यानी कि लोगों द्वारा ज़्यादा मात्रा में बोल रहे हैं, <clears throat> उसे हमने क्या कहा, लौकिक संस्कृत कहा गया। इससे पहले कि हम बात करें दोस्तों, आर्य लोग <clears throat> ने इसकी रचना करी थी, तो आर्य लोग कहाँ से आए थे या क्या इसका किस तरीके से मैटर है, वो हम सब चीज़ें देखने वाले हैं। तो दोस्तों हम बात करें तो दोस्तों देखें हम तो वैदिक काल है, तो वैदिक काल का दो भागों में हम अलग-अलग डिवाइडेड किया गया है। एक होता है ऋग्वैदिक काल, उसी को कहा गया है पूर्व वैदिक काल, और एक होता है उत्तर वैदिक काल। तो दोस्तों 1500 ईसा पूर्व से लगाकर 1000 ईसा पूर्व के जो शासन जो काल चला उसे ऋग्वैदिक काल कहा, और यहीं पर वेदों की रचना की गई थी। उत्तर वैदिक काल की बात करें तो दोस्तों 1000 से लगाकर 600 ईसा पूर्व के मध्य ये था। अब बात करें दोस्तों कि ऋग्वैदिक काल में बहुत ही अच्छी संस्कृत थी हमारी। यानी बात करें वैदिक जो जितने भी वेद लिखे गए थे, जैसे कि ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, जितने भी तमाम वेद हैं ये सब किसमें लिखे गए थे? वैदिक संस्कृत में। लेकिन बाद में जैसे ही उत्तर वैदिक काल आया, इसमें अपने हिसाब से लोगों ने धीमे धीमे इसमें चेंजिंग करते रहे। जैसे एक एग्जाम्पल से आप समझ सकते हैं जैसे हमारे एक अपने ऊपर से, अपने परिवार के ऊपर से देखें तो जो हमारे पिताजी के पिताजी होते हैं, यानी कि दादाजी तो दादाजी लिख कर गए थे यानी कि पहले कि आपको सुबह चार बजे ब्रह्मा मुहूर्त में खड़ा होना है, चार बजे अच्छा दिन हो अच्छा सुबह मॉर्निंग अच्छी होती है तो ये लिख कर गए थे। लेकिन जैसे ही चार बजे अच्छी बात बोली है तो यही बात पूर्व ऋग्वैदिक काल की बात है कि उस समय अच्छा लिखा था वेदों में, लेकिन जैसे ही पिताजी आए मतलब शासन बदला तो उसके बाद में उन्होंने चार की जगह क्या कर दिया, छः बजे खड़े होना है। छः बजे खड़े होने के बाद जैसे हमारी जनरेशन आई तो हम क्या करेंगे, अपने आवश्यकता के अनुसार हमें जो जो सरल और सही लगेगा, हम आवश्यकता के अनुसार हमने क्या कर दिया, आठ बजे खड़े होना चाहिए। हमारे आने वाली जो जनरेशन रहेगी वो भी क्या बोलेगी कि दस बजे खड़े होनी चाहिए। तो आवश्यकता के अनुसार जिसको जैसा लगा वैसा अपने हिसाब से वो करते गया। तो उस समय की बात है दोस्तों, वैदिक संस्कृत की बात करें कि वैदिक समय की बात करें तो उस समय जितने भी वेद लिखे गए थे बहुत अच्छे तरीके से लिखे गए थे। लेकिन जैसे ही धीमे धीमे काल परिवर्तन होता हुआ रहा, जैसे कि 1500 ईसा पूर्व से मैंने 600 ईसा पूर्व मध्य बोला, तो दो काल में बटा, एक ऋग्वैदिक काल और एक उत्तर वैदिक काल। तो ऋग्वैदिक काल दोस्तों 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व के मध्य रहा। उत्तर वैदिक काल की बात करें तो उत्तर वैदिक काल दोस्तों एक हज़ार ईसा पूर्व से लगाकर छः सौ ईसा पूर्व रहा। तो मैंने जैसे कहा आपको कि हमारे दादाजी थे, तो दादाजी एकदम बिल्कुल सही बात करके गए थे कि चार बजे आपको खड़े होना है, लेकिन आवश्यकता के अनुसार, सुविधा के अनुसार हमारे पिताजी ने क्या कर लिया, उसको छः बजे कर दिया। फिर हम आए, हमारी जनरेशन आई तो हमने उसको क्या कर दिया, आठ बजे कर दिया। हमारी नेक्स्ट आने वाली जनरेशन पता नहीं दस बजे कर दे। तो यही बात है कि पूर्व वैदिक काल <clears throat> यानी ऋग्वैदिक काल बहुत अच्छा काल था, लेकिन बाद में जैसे ही धीमे धीमे समय चेंज होता रहा, उत्तर वैदिक काल आया तो वहाँ पर चेंजिंग हो गई और वहाँ पर लौकिक संस्कृत यानी लोगों के द्वारा प्रयोग की जाने वाली संस्कृत प्रयोग में आने लगी। तो दोस्तों वैदिक काल का विभाजन जो है मुख्यतः लोहे के प्रयोग पर होता है कि ऋग्वैदिक काल में लोहे का प्रयोग नहीं होता है और उत्तर वैदिक काल में लोहे का प्रयोग होता है, ये महत्वपूर्ण बात मानी जाती है। तो वैदिक काल की हम बात करें तो दोस्तों विद एक संस्कृत धातु से मिलकर बनी है जिसका अर्थ होता है कि ज्ञान। अब ये ज्ञान कौन लेता था? तो आर्य व्यक्ति लेते थे, यानी वैदिक सभ्यता के मूल निवासी जिनको आर्य कहते हैं, और आर्य संस्कृत का एक शब्द है जिसे कहा जाता है श्रेष्ठ, कुलीन, उत्तम व्यक्ति। और ये आगे बात करें कि ये आर्य लोग भारत में आए, मतलब ऐसा कहा जाता है कि संस्कृत सभी भाषाओं की जननी है। तो आर्य आए तो कहाँ से आए, कुछ लोग अलग-अलग बोल रहे हैं। तो जैसे आर्यों का जो मूल स्थान है दोस्तों, ये देसी मत पहले देख लेते हैं कि देसी मत हमारे देश के लोग आर्यों के बारे में क्या बोलते हैं। तो आर्यों के बारे में दोस्तों पहले बोलते हैं बाल गंगाधर जी तिलक, उन्होंने एक बुक लिखी है the Arctic home of the Vedas. उस बुक का नाम है the Arctic home of the Vedas. ये हमारे देशी मत बाल गंगाधर जी तिलक को आप जानते होंगे अच्छे से। तो उन्होंने कहा है कि जो आर्य लोग आए, यानी उत्तम लोग आए, श्रेष्ठ लोग आए, कुलीन लोग आए, ये आर्कटिक क्षेत्र से आए हैं, यानी उत्तरी ध्रुव से आए हैं।
नेक्स्ट आगे दयानंद सरस्वती, जिनको जानते होंगे, जिन्होंने आर्य समाज की स्थापना करी थी 1875 में, उन्होंने कहा कि जो आर्य लोग आए थे तिब्बत क्षेत्र से आए थे। नेक्स्ट आगे की बात करें, डी एस द्विवेदी जी हैं, वो देविका प्रदेश और देविका प्रदेश कहा जाता है पुराने समय में अफगानिस्तान को कहा जाता था। नेक्स्ट इसी में एक और विद्वान है डी कल्ला जी। डी कल्ला जी क्या बोलते हैं कि ये जो आर्य लोग आए हैं कश्मीर हिमालय क्षेत्र से आए हैं। फिर इसके बाद में संपूर्णानंद और अविनाश चंद्र दास जो बोलते हैं, ये कहते हैं कि सप्त सिंधु प्रदेश यानी सिंधु घाटी के आसपास के क्षेत्रों को हम क्या कहते हैं, सप्त सिंधु प्रदेश से आए हैं। और कुछ लोग बोलते हैं, ऐसे गंगानाथ झा बोल रहे हैं कि गंगा यमुना का जो दोआब था और उसी को कहा जाता था ब्रह्म ऋषि प्रदेश, वहाँ से ये आए, आए हैं। विदेशी मत क्या है दोस्तों, तो सर विलियम जोन्स जो है उन्होंने कहा कि ये लोग जो आर्य आए थे यानी उत्तम लोग, श्रेष्ठ लोग अपने आप को जो बोलते थे, क्योंकि वही लोग संस्कृत को पढ़ते थे, वही लोग संस्कृत आए लेकर, तो उसको हमको देखना जरूरी है कि ये कहाँ से आए। तो सर विलियम जोन्स जो है वो कहते हैं कि ये यूरोप, जर्मनी, हंगरी, दक्षिण रूस से आए हैं। तो हमने उनसे पूछा कि भैया बताइए कि आप इनको ऐसे कैसे बता रहे, कोई आधार है आपके पास? तो सर विलियम जोन्स बात बताते हैं कि जो यूरोपीय भाषा है, संस्कृत की भाषा है, और संस्कृत की भाषा और यूरोपियों की भाषा, उनमें समानता दिखती है। अब हमने कहा पूछा कि भैया बताओ कैसे समानता है, तो उन्होंने संस्कृत के कुछ वर्ड रखे हमारे सामने, कुछ शब्द रखे, जैसे संस्कृत, संस्कृत में माता पिता को हम क्या कहते हैं, तो संस्कृत में हम माता को मातृ कहते हैं, पिता को पितृ कहते हैं। लेकिन वहीं यूरोप में जो बोले जाने वाली भाषा जो है लेटिन, लेटिन में मातृ को मातेर कहा गया और पितृ को, पिताजी को पातेर कहा गया। वहीं कुछ जर्मनी और हंगरी इधर देखा जाए तो वहाँ अंग्रेजी भी बोली जाती है, इंग्लिश बोली जाती है, तो वहाँ पर अंग्रेजी में मदर और फादर कहा गया। फारसी में दोस्तों मादर और पिदर कहा गया। तो ये आधार उन्होंने कहा था। अब उनकी बात हमने मान ली कि चलो भैया एक दो वर्ड आपने निकाल के दिए, मातृ पितृ, तो हमने मान लिया कि चलो तुम्हारे वहाँ से आए। फिर भी आगे देखते हैं, आ, हमने नहीं माना कि भाई दो ही वर्ड है, इसके अलावा बताओ क्या है। फिर मैक्स मुलर है जो जर्मनी के एक विद्वान है, वो वो कहते हैं कि बैक्ट्रिया क्षेत्र से आर्य आए, मध्य एशिया से आए। अब फिर पूछा उनसे कि भैया बताओ कि आप इनको कैसे बोल रहे हैं कि मध्य एशिया से आए हैं, तो उन्होंने आधार दिया कि जो ईरानी ग्रंथ है जेंद अवेस्ता और जो जेंद अवेस्ता है और आपके जो वैदिक ऋग्वेदी ऋग्वेद है, यजुर्वेद है, जितने भी आपके वेद है उनमें और जेंद अवेस्ता जो ईरानी ग्रंथ है दोनों में क्या है, समानता है। तो इस आधार पर दोनों क्या है कि वहीं से आए हैं, मध्य एशिया से आए हैं। ठीक है, आगे की बात करें।
और दोस्तों इनके बारे में वर्णन ये भी मिलता है कि ये बोगोज को एक अभिलेख मिलता है एशिया माइनर में, तो वहाँ इंद्र, वरुण, मित्र, नासत्य, तो इन सभी से संबंधित वहाँ के देवता और यहाँ के देवता हमें साथ में मिलते हैं। और आगे की बात करें दोस्तों कि पुराणों में भी चार युग मिलते हैं, कृतयुग, सतयुग, त्रेता सतयुग, त्रेतायुग, द्वापर युग और कलयुग। अब नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं इसी मुद्दे पर। वैदिक साहित्य की दोस्तों हम बात करें तो वेद का मतलब होता है जानना, और वैदिक यानी कि वेद कौन कौन से हमारे, तो ऋग्वेद है, यजुर्वेद है, सामवेद है और अथर्ववेद है। तो ऋग्वेद दोस्तों स्तुति के बारे में, देवताओं की स्तुति के बारे में कहा गया है। यजुर्वेद में विभिन्न प्रकार के यज्ञों के बारे में कहा गया है। सामवेद में दोस्तों गायन शैली जो गाने गाए जाने योग्य मंत्रों का आकलन किया गया है, संकलन किया गया है। अथर्ववेद में दोस्तों जादू मंत्र, टोना टोटका और औषधि के बारे में कहा गया है। अब हम पहुंचते हैं नेक्स्ट इसी संस्कृत पे। संस्कृत की बात करें दोस्तों तो आप जान चुके होंगे कि संस्कृत कहाँ से आई है। तो संस्कृत पे हम सही मुद्दे पर नहीं पहुँचे हैं, लेकिन इतिहास की बात करें तो दोस्तों आ, माना जाता है कि मध्य एशिया से आए थे और संस्कृत की उत्पत्ति हुई है। अब नेक्स्ट बात इसी में करते हैं कि संस्कृत में जो व्याकरण शास्त्र के त्रिमुनि माने जाते हैं, त्रिमुनि कौन कौन से हैं? तो दोस्तों पाणिनि के बारे में आपने सुना होगा, आचार्य पाणिनि जी, महर्षि पाणिनि जी, पाणिनि और पतंजलि और कात्यायन, इनको कहा जाता है दोस्तों त्रिमुनि, संस्कृत के त्रिमुनि कहा जाता है। अब आगे बात करें कि पाणिनि जो है, पाणिनि के ने क्या क्या लिखा है, तो अष्टाध्यायी नामक एक बुक लिखी है, पुस्तक लिखी है, जिनमें क्या है कि आठ अध्याय होते हैं। अष्टाध्यायी बुक में कितने अध्याय हैं? आठ अध्याय होते हैं और तीन हजार नौ सौ अठहत्तर क्या है, सूत्र है। प्रत्येक अध्याय में दोस्तों चार चार पाद है, यानी कि चार चार क्या है, भाग है। तो कुल मिलाकर आठ अध्याय में चार चार भाग होंगे, तो चार गुना आठ यानी कि बत्तीस भाग होंगे। और प्रत्येक पाद में, भाग में क्या होगा, सूत्र होगा। मतलब ये बात करते हैं कि वृद्धि राधेचः, मतलब एक प्रथम अध्याय का प्रथम पाद का प्रथम श्लोक, ये बोल सकते हैं। आगे की बात करें आचार्य पाणिनि के बारे में, तो आपको मैंने बता दिया कि आचार्य पाणिनि ने क्या लिखा। एक व्याकरणाचार्य है और इन्होंने क्या एक सूत्रकार, इन, इनको सूत्रकार भी कहते हैं। इन्होंने एक ग्रंथ लिखा जिसका नाम है अष्टाध्यायी, और जिसमें कि क्या है, आठ अध्याय है और चार चार क्या है, भाग यानी कि पाद है, तो वो बत्तीस पाद आने की कुछ कुल मिलाकर भाग हो गए। उनचालीस सौ अठहत्तर क्या है, सूत्र है।
उनचालीस सौ क्या है, सूत्र है। और दोस्तों आधारभूत क्वेश्चन भी इस तरीके से अभी पूछने का प्रचलन बढ़ गया है। जैसे पूछा जाता है कि पाणिनि के पिता का नाम क्या था, तो पाणिनि के पिता का नाम दोस्तों पाणिन था। पाणिनि के पिता का नाम पाणिन था। जैसे चाणक्य के बारे में पूछा जाता है कि चाणक्य के पिता का नाम क्या था, तो चाणक्य के पिता का नाम महर्षि चणक था। तो वैसा का वैसा पाणिनि के पिताजी का नाम क्या था, तो पिता का नाम पाणिन था और माता का नाम था दाक्षी। माता का नाम था दाक्षी। गुरु का नाम था इनके वर्ष या उपवर्ष। ये दो, दोनों एक ही नाम है। वर्ष कहीं किसी किसी बुक में वर्ष मिलता है, किसी किसी बुक में उपवर्ष मिलता है। नेक्स्ट इनका जन्म स्थान कहाँ पर है, तो दोस्तों पाकिस्तान देश के सालातुर ग्राम में हुआ था। ये पाकिस्तान देश के लाहौर के पास में सालातुर ग्राम पड़ता है। नेक्स्ट हम आगे की बात करें कि इन्होंने एक बुक लिखी थी, आपको मालूम होगा, अष्टाध्यायी। और अष्टाध्यायी लिखने, जो अष्टाध्यायी बुक है इसको जगन्न माता भी कहते हैं। नेक्स्ट आगे की बात करें, दूसरे मुनि जिनका नाम है कात्यायन। कात्यायन को दोस्तों दूसरा नाम भी इनका नाम है वररुचि भी कहते हैं। इनको वृत्तिककार कहते हैं, यानी इन्होंने वृत्तिक नामक एक पुस्तक का पुस्तक लिखी थी। नेक्स्ट आगे की बात करें पतंजलि। और पतंजलि दोस्तों आपको मालूम होगा इनको महाभाष्यकार कहते हैं। और ये महापद्मानंद नंद वंश के राजा जो थे महापद्मानंद, उनके उस समय के मित्र थे। नंद वंश के राजा जो उस समय के थे महापद्मानंद, उनके समकालीन पतंजलि थे। और पतंजलि दोस्तों योग से संबंधित एक गुरु है। इन तीनों लोगों को कहा जाता है त्रिमुनि कहा जाता है। और आगे की बात करें दोस्तों कि अष्टाध्यायी को जगन्न माता कहते हैं और अमर कोश को जगन्न पिता कहते हैं, जगत पिता कहते हैं। अमर कोश ये शब्दकोश डिक्शनरी है, यानी कि शब्दावली है व्याकरण की, संस्कृत की। नेक्स्ट आगे हम बात करें, आपसे पूछा जाए कि संस्कृत शब्दया उपसर्ग क आसीत, संस्कृत शब्द में क्या उपसर्ग है? तो आप जान चुके होंगे कि संस्कृत में सम से मिलकर बनता है, सम उपसर्ग है। और उपसर्ग कितने प्रकार के होते हैं ये भी मैं अभी क्वेश्चन आपसे पूछूंगा। नेक्स्ट है इसी में संस्कृत शब्द में क्या धातु है? संस्कृत शब्दया धातु क आसीत, तो संस्कृत शब्द में क्या धातु है? तो दोस्तों क्र धातु है। संस्कृत शब्द में प्रत्यय क्या है? तो संस्कृत शब्द है प्रत्यय आसीत, तो क्या है? क त, क त जो त बनता है, क आधा और त, ये क्या है? प्रत्यय है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यही इसी से हम देखते हैं, संस्कृत भाषायाः अंतर्गते कः उपसर्ग आसीत, मतलब संस्कृत भाषा में कितने उपसर्ग होते हैं? तो दोस्तों बाईस उपसर्ग होते हैं।
अब सबसे पहले हम पाठ्यक्रम सिलेबस को समझे। यानी भारतीय संस्कृति में दोस्तों एक कहावत है कि जिस तरह पिता अपनी पुत्री के लिए वर की तलाश करता है और वर मिलने के बाद कहता है कि आधी शादी तो हो ही गई, भाई साहब उसी प्रकार संस्कृत का सिलेबस समझ में आ गया तो समझो आप आधे पास तो हो ही गए, पंद्रह नंबर आपके पक्के हैं। और कहा गया है पुत्र कुपौत्र जायते माता कुमाता न भवती। इसका क्या मतलब दोस्तों? तो पुत्र कुपुत्र हो सकता है, माता कुमाता कभी नहीं हो सकती, क्योंकि आपको अपना भाव बदलना होगा, क्योंकि सभी भाषाओं की जननी और माता जननी कभी भी कलिष्ठ नहीं होती है। और सभी भाषाओं की जननी किसको कहा गया है? संस्कृत को कहा गया है। तो दोस्तों सिलेबस में आप जान चुके होंगे कि आधा सिलेबस या पूरा सिलेबस तो आप जान चुके होंगे। आ, बस हमारा लेक्चर ज़्यादा बड़ा हो जाए इसलिए हम आ, कुछ ही चीज़ों को लेते हैं साथ में। तो दोस्तों फिर भी हम सिलेबस के बारे में चर्चा कर लेते हैं, फिर माहेश्वरी सूत्र की ओर बढ़ेंगे। तो पहला क्या क्या कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आते हैं? तो दोस्तों संस्कृत जो एम पी टेट में आ रहा है, सी टेट में आ रहा है, तीस नंबर की पूछ रहा है और पंद्रह अंक की व्याकरण आ रही है, पंद्रह नंबर का शिक्षण विधि आ रहा है। तो संस्कृत में जो व्याकरण है दोस्तों, एक गद्यांश पाँच अंक का आ रहा है, साथ में पद्यांश, पद्यांश के अंतर्गत जो अंदर ही पूछ लेता है, छंद पूछ लेता है, संधि पूछ लेता है, समास, उपसर्ग और प्रत्यय। और बात हम करें कि वर्ण विचार, वाच्य, अनुवाद, सुक्ति, सुभाषित, अशुद्धि संशोधन, ये भी पूछ लेता है। लेकिन अधिकांश दोस्तों अब जो पेपर का जो पैटर्न है वो चेंज होते जा रहा है। व्याकरण से दोस्तों 18 से 20 क्वेश्चन आ रहे हैं और शिक्षण विधि से 10 और 12 आ रहे हैं। और संस्कृत में जो आधारभूत क्वेश्चन है उनसे भी बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं। जैसे कि मैंने अभी आपसे कहा था कि सूत्रकार किन्हें कहते हैं, अष्टाध्याय में कितने अध्याय हैं और कितने पाद उसमें होते हैं, कितने सूत्र होते हैं, पाणिनि के पिता का नाम क्या है, माता का नाम क्या है, उनके गुरु का नाम क्या है, उनके उनका जन्म स्थान कहाँ पर है, वररुचि ने कौन सी रचना करी, पतंजलि को महाभाष्यकार आ, कहते हैं। और ऐसे करके ये ये क्या है, आधारभूत क्वेश्चन है, तो इन्हें भी हमें ध्यान देना पड़ेगा। तो हम इसकी डिस्कशन कर लेते हैं इसके बारे में कि क्या-क्या सिलेबस में रहेगा दोस्तों। तो वर्ण रचना रहेगी और संधि रहेगा, कारक होगा, समास, प्रत्यय, शब्द रूप, धातु रूप, उपसर्ग अवयव, वाच्य, सुक्ति सुभाषित, अनुवाद दोस्तों रहेगा, अशुद्धि संशोधन होगा, छंद, प्रश्न निर्माण, लिंग, गद्यांश व पद्यांश और शिक्षण विधियाँ। तो दोस्तों इसमें से अधिकांश पद्यांश में से छंद, संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय ये पूछ लेता है और गद्यांश में से भी दोस्तों बहुत सारी चीज़ें पूछता है, वर्ण विचार, वाच्य, अनुवाद, और ये तो हमें पढ़ना ही पढ़ना स्वाभाविक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये आपको आज का ऑडियो लेक्चर अच्छा लगा होगा। आ, मिलते हैं हम नए लेक्चर के साथ में, जिसमें जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक रहेगा वो माहेश्वरी सूत्र से संबंधित रहेगा।